नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अतुल और ये हैं फायर्मूल्ट ग्लाडियाटर स्मार्ट वोच जो आली में लोज चुई हैं एमेजोन पे और आपको मिलती है टू फॉर डेबल नाइन में अलाकि इसकी प्रैस कम जादा हो सकती है लेकिन मेरे हिसाब से अगर ये वाच आपको 2999 या उसके अंडर मिलती है तो काफी बड़ी आडील है लेकिन अगर आपको 2999 के उपर पे करना पड़े तो ये आपके लिए एक्स्पेंसिव डील होगी ये जो स्मार्ट वोच है काफी मिलती जूलती है एपल वाच अल्टरा की तरह ही प्यूंकि आप देखोगे जो केस ह इसका और जो राइट साड में क्राउन बटन और जो साड बटन है वो कम्प्लेटली सेम है एपल वाच अल्टरा की तरह ही इसके लावा ये है एक कॉलिंग स्मार्ट वाच मतलब कि आप इस वाच में कॉल को रिसीव कर पाऊगे इसमें डिस्प्ले काफी बड़ा है 1.96 इं और इसमें है silent mode और ये है IP67 water and dust resistant मतलब कि आप इसे पानी में एक मिटर की रहे तक आदे घंटे के लिए उसके पाऊगे तो हम करने वाले है इसका फुल सेट अप हम देखेंगे starting से लेकर end तक आपको किस तरीके से इसका setup करना है कौन-कौन से features और settings आपको मिल जाते है इस watch में और इसके app में तो unboxing करने पे आपको मिलेंगी इतनी चीजे ये है user manual warranty information card इस watch के लिए आपको मिलती है one year की warranty ये है book my show का voucher गाना प्लस subscription तीन मैने के लिए और ये है bold play app membership voucher warranty को कैसे activate करना है और इन सब भी vouchers को कैसे redeem करना है मैं आपको बताऊंगा आगे इस उडियो में ये है magnetic charging cable और smart watch बात करते है battery और charging की तो आपको इस तरीक से attach करके इसे charge करना है ये magnetically attach हो जाता है इसमें 250 mh की battery इसे full charge करने के लिए आपको लगेंगे दो घंटे आपको मिलेगा 5 से 7 दिन का battery backup लेकिन अगर आप calling का उसकरोगे तो आपको मिलेगा 2 दिन का battery backup charging करने के लिए आप 5 ओट या 10 ओट का charging adapter यूज़ कर सकते हो जितना slow charger आप यूज़ करेंगे उतना बहतर होता है smart watch की battery life के लिए long run में या आप अपने PCI laptop में जो USB पोड़ता है उससे भी charging कर सकते हो तो जो smart watch है दिखने में काफी बढ़िया है हाला कि apple watch ultra की तरह लगती तो है लेकिन ये apple watch ultra की clone नहीं है क्योंकि कुछ चीज़े है जो सेम है लेकिन सारी चीज़े apple watch ultra की तरह सेम नहीं है इसकी जो build quality है काफी solid और sturdy है इसमें आपको मिलता है aluminum alloy का case तो आपको मिलती है metal body इसके लो right में है crown button और side की button बीच में है mic और इस side में है speaker calling purpose के लिए जो straps से काफी बढ़िया quality के है लेकिन आप इन straps को remove नहीं कर सकते है तो अगर आपको replace करना हुआ straps को आप सोच रहों की इ किसी और smart watch के straps को use करूँगा तो आप ऐसा नहीं कर पाऊगे उपर में है एक metallic buckle और दो straps holder इस smart watch को first time use करने से पहले आपको इसे full charge करना है ताकि आपको first time से ही अच्छा battery backup मिले तो मैंने इसे full charge कर लिया है मैं करूँगा इसे switch on तो इसके लिए आपको उपर वाले crown बटन प इस smart watch को अपने phone के साथ pair करने के लिए आपको अपने phone में play store में जाकर इसे आपको download करना है जिसका नाम है दाफिट इसे आपको download कीजिए इसके बाद आपको इसे करना है open आपका gender birthday set कीजिए अपने हिसाब से day month और year इसके अलावा आपकी height centimeter में आपका weight kg में set कीजिए फि उपर में लिखा होगा to add आपको इस पर tap करना है while using the app पर tap कीजिए allow कीजिए फिर से allow कीजिए ताकि आपके phone में Bluetooth on हो जाए आपको wait करना यहाँ पे शो करेगा firewood gladiator आपकी smart watch होनी चाहिए switch on तो यहाँ पे शो करना है firewood 072 यही है यह smart watch आपको इस पर tap करना है फिर आपको अपनी watch में call को receive कर सको तो हमने call के feature को own कर लिया है आपको जना है device की tab में उपर में battery level show करेगा मतलब की समझ जना कि आपकी watch pair हो चुकी है तो सबसे बहुत करेंगे watch face की तो watch face को आप one tap में यहाँ से change कर सकते हो इस तरीके से आप देख सकते हो watch face इस तरीके से change हो जाते है साला कि अगर आपको watch face को download करना हुआ तो last वाले watch face पर जाना है आपको लिखा होगा face gallery आपको इस पर tap करना है तो यहाँ पर आपको मिलते है केवल 20 watch faces जो काफी disappointing है साला कि update के जरीए यह जो watch face से बढ़ सकते है तो आपको wait करना है update का लेकिन अब भी फिलाल आपको इन में से किसी को भी download करना हुआ तो आपको इस पर tap करना है download करने के लिए इस तरीके से पर आपको करना है download पर tap तो इस तरीके से आप अपने किसी भी watch face को डाउनलोड करके apply कर सकते हो जो watch face से apply हो चुका है आप देख सकते हो अगर आपको अपनी खुद की photo set करनी है तो उसके लिए watch face number 3 पे लिखा होगा edit आपको उस पे tap करना है edit पे यहाँ पे आपको मिलेंगे अलग-अलग preset background के लिए आप इन्हें भी use कर सकते हो अगर आपको अपनी खुद की photo set करनी है तो last में लिखा होगा choose from album आपको उस पे tap करना है ग्यादरी को open कीजिए जिस किसी photo को आपको set करना है आपको उस photo पे tap करना है जैसे मुझे set करनी है यह photo तो मैं इस पे tap करूँगा आप इसे zoom in zoom mode कर सकते हो उपर नीचे left right भी कर सकते हो अपनी हिसाब से फिर आपको करना है टिक पे tap जो time है उपर में शो कर रहा है आप चाहो तो time को नीचे कर सकते हो यहाँ पे मिलेगा आपको time position आप दो चीजों को show कर सकते हो time के उपर और नीचे और जो font का color है आप उसे भी change कर सकते हो यहाँ से आपको जो color set करना है set कीजिए फिर कीजिए इस तरीके से आप अपने किसी भी photo को set कर सकते हो watch face पे जो आपकी photo है set हो जुकिए आप देख सकते हो आप अपनी watch में एक साथ 8 watch face को place करके रख सकते हो हाला कि इसमें से 6 watch face से specs होते हैं आप उन्हें change नहीं कर सकते जो तिसरा watch face है और जो last वाला है बस वही change होते हैं तो अगर आपको watch face को change करना हुआ तो आप अपनी watch के home page पे long tap करोगे और फिर swipe करके भी आप इस तरह के से change कर सकते हो आपको जिसे set करना है उस पे tap करना है set करने के लिए इसके लावाद जो watch face है apple watch ultra का एक watch face यहाप पे दिया गया है यह वाला आप इस पे tap करोगे तो जो color है उसे change कर सकते हो जैसे कि यह है sky blue इसके बायाद है pink तो इस तरह के सही हाँ पे आपको बिलेंगे teen colors tap करने पे आगे है notification तो आपको इस पे tap करना है phone को on कीजिए permission को allow कीजिए ताकि आप अपने जो call से अपनी watch में receive कर सको इसके अलावा SMS के लिए message को on कीजिए allow कीजिए इन में से कौन से apps की आपको notification receive करनी है आपकी watch में आपको उन apps को on करना है मैं चाहता हूँ twitter enable कीजिए da fit आपको on कीजिए allow कीजिए back जाईए इसके लवा whatsapp instagram तो एक कुछ apps है जो आपको मिल जाते है इस list में हाला कि अगर आप चाहते हो आपके फोन में जितने भी apps से उन सभी apps की notification मुझे मेरी watch में मिले तो आपको others को on करना है लेकिन अगर आप others को on करोगे तो आपको आपकी watch में काफी कम battery backup मिलेगा इसलिए आप चाहते हो battery backup अच्छा मिले तो आपको others को ओफी रखना है तो जो काम की है आपके लिए जो जरूरी है आपको unicorn करना है अब देखते हैं अगर आपको कोई भी call आता है तो किस तरके से शोगरेगा आपकी watch में तो call आ चुका है इस तरके से आपको show किया जाएगा ringtone भी बज़री है और watch vibrate भी हो रही है क्योंकि हमने vibrato और ring को set किया है contact का ना में number शोगरेगा और यहाँ पर आपको लेंगे तीन option अगर माल लेते हैं आपने इसे accept कर लिया call को तो यहाँ पर मिलेंगे आपको चार बटन volume को adjust करने का option तो आप यहाँ पर call के volume को adjust कर सकते हो और इस तरीके से फिर यह है call को switch करने का option तो जो call है अभी watch में चल रहा है अगर आप चाहते हो जो call है phone में switch हो जाए तो आपको इस पर tap करना है जो call है जा चुका है phone पे वापस आना है watch पे तो इस पर tap किजे इस तरीके से आप जो call है उसे switch कर सकते हो और यह है mic को mute करने का option तो अगर आपनी इस पर tap किया तो आप अपनी watch में जो mic है उसे mute कर सकते हो मतलब कि सामने आले को आपकी आवज नहीं जाएगी और यहाँ पे end में है call को cut करने का option अगर आपको अपनी watch में call को रिसु नहीं करना है आप चाहते हो केवल call आए तो उसका reminder शो करें लेकिन उसे call को रिसु नहीं करना है तो आप calling के feature को off कर सकते हो तो माल लेते मैंने calling के feature को off कर लिया है आसे phone को off कीजिए इसके बाद अगर call आता है तो कैसे शो करेगा यह भी ह हो रही है contact का नामे number शो करेगा और यहां पर आपको लेंगे दो option इस call के प्रियों को remove करने का और इस call को cut करने का इस सट्याप करोगे मतलब यहाँ से जो call होगा हड़ जाएगा अलकि जो ring होगी अभी भी बज़री आपके phone में तो आप अपने watch के जरीए जो ring है phone में उसे commute नहीं कर सकते अब देखते हैं अगर आपको कई भी SMS आता है तो किस तरीके से चुकरेगा आपकी watch में तो SMS आ चुका है watch में भी SMS आ चुका है लेकिन डिस्प्लेस का अनुता नहीं है तो आपको इसे manually on करना पड़ेगा इसके अलावा watch जो है vibrate होती है जब SMS आता है तब औ और आप इस तरीके से अपने मेंसेज को या SMS को read कर सकते हो तो यहां पर Hindi Connor support करते लेकिन Emoji support नहीं करते और आप इस स्वाइब करके उस पूरे मेंसेज को read कर सकते हो और अगर आपको इसे डिलीट करनाः हुआ यही इस प्याप करके अब देखते हैं अगर आपको कोई भी WhatsApp मेसेज आता है तो किस तरीके से शो करेगा WhatsApp आ चुका है अलाकि इसमें भी आया है वाच वाइबरेट करती है लेकि इसका ओनोता नहीं है तो आपको डिस्प्ले कोन करना पड़ेगा और ये है आपका WhatsApp मेसेज आप इस तरीके से इसे रीड कर सकते हो अगर आपने इसे देखना मिस कर दिया है यहाँ पे तो आपको करना ह आपको अगर किसी को भी ओपन करना हुआ तो आपको इस पर ट्याप करना है उससे ओपन करके रीड करने के लिए आप यहाँ पे अपने पिछले 5 मेसेज को रीड कर सकते हो और अगर आप देखोगे हर एक मेसेज में आपको 67 लाइन श्चो करेंगी अगर आपको सभी को एक रोड़ेट करेंगे बाद में आगे है श्चैडर जैसे में इस पर ट्याप करूंगा आपको करना है वाले जिंदी एप और यहाँ पर उपन होगा कैमरा और यहाँ पर उपन होगा श्चैडर बड़न तो आप करोगे तो आपके फोन में फोटो कैप्चर हो जाएगी 3 सेकं के बाद आप ट्याप करके या शेप करके इस तरगे से फोटो कैप्चर कर सकते हो यहां से आप फ्लैश को ओनुप कर सकते हो इसके लबा कैमर को आप यहां से रोडेट कर सकते हो आगे है एकाड तो आप अपने जो QR-Code है अपने social media के QR code या फिर आपके payment app के QR code उससे save करके रख सकते हो अपनी watch में ताकि quickly आप उसे access या scan कर सको तो आपको e-card पे tap करना है upload पे tap किजिए सबसे बेले आपके जो भी QR code है आपको उसे download करना है अपने phone में उसके बाद आप उसे यहाँ पे upload कर पाओगे तो आपको QR code पे tap करना है जिस QR code को आपको add करना है आपको उस पे tap करना है जैसे कि यह है Instagram के लिए तो आप यहाँ पे जो title है उसे भी add कर सकते हो जैसे कि Instagram करागराम, ok पे tap किजिए, save पे tap किजिए, फिर से अगर आपको add करना है तो plus ke sign पे tap किजिए, इस तरीके से आप maximum 3 QR code को add कर सकते हो, अपनी smart watch में, अगर आपको इनमें से किसी को भी remove करना हुआ, तो आपको इसे swipe करना है, left में, इस तरीके से, और आप minus ke sign पे tap करके, उसे remove कर सकते हो अगर आपको किसी को change करना हुआ तो आप ट्याप करके उसे change कर सकते हो इस तरीके से आगे हैं favorite context मतलब कि आप अपने जो context से save कर सकते हो अपनी वाश में maximum 8 context को आप save कर सकते हो आपको इस पे tap करना है तो आप ज़्यादा तर जो use करते हैं context को उन्हीं को add करना है context को select कर लेता हूँ तो मैंने add context को add कर लिया है फिर आपको करना है done पर tap जिस order में यह context से आप पर show कर रहे हैं सेम उसी order में आपकी वाश में भी show करेंगे अलाकि आप 3 बार पे long tap करके track करोगे तो आप इन्हें उपर नीशे कर सकते हो इस तरीके से अगर आपको इन में से किसी को भी remove करना हुआ तो आपको करना है swipe और minus की send पे tap करना है इससे remove करने के लिए अगर आपको add करना है तो plus की send पे tap करके आप add कर सकते हो maximum 8 contacts को आप add कर पाओगे फिर आपको करना है done पे tap आपको याद रखना है इस contact में इससा कोई भी number add नहीं करना है जिसमें star या hash हो अगर इससा कोई number होता है तो आपकी watch में sayo नहीं होंगे back जाओगे तो आगे है others मतलब की settings इसमें सबसे पहले है find device मतलब की आप इस picture के जरिए अपनी smart watch को ढूण सकते हो मानलो आपने अपनी smart watch को कई पर रख दिया है आपको मिल नहीं रही है आपने उससे miss place कर दिया है तो अगर आपको अपनी smart watch को ढूणना हुआ तो आपको इ आपने smart watch को ढूण पाओगे हाला कि ये feature तभी काम करेगा जब आपके watch आपके phone के साथ connected होगी आप अपनी smart watch में time को set नहीं कर सकते है जो time show कर रहा है आपके phone में से होई time show करेगा अला कि आप जो time format है उससे change कर सकते हो यहाँ पे मिलेंगे आपको दो option 12 hour और 24 hour आपको जि आप करके आपको time को set करना है start time end time जो time आप set करोगे उस time के दोरान ये feature काम करेगा मतलब की आपकी watch में कोई भी message या call नहीं आएगा इसके लाब आपकी watch में कोई भी vibration या sound नहीं होगा आगे है reminders to move मतलब की sedentary reminder तो अगर आप इससे on करोगे तो इसके बाद क्या होगा गुबा की 10 से लेकर रात के 10 बज़े तक हर घंटे आएगा एक alert अगर आप हर घंटे कोई भी activity या moment नहीं करते तो और ये है continuous heart rate detection मतलब की आप अपनी smart watch में automatic heart rate को own कर सकते हो तो आपको इस time करना है timer set करना है जो time आप set करोगे हर उस time के दोरान आपकी watch में heart rate automatic measure होता 20 minute मतलब की मेरी smart watch में हर 20 minute के बाद heart rate measure होगा आप जितना time यहाप पे कम रहोगे उतनी battery ज्यादा train होगी ये चीज़ आपको याद रखनी है अगर आपको यूज़ करना है तो रखिए 30 minute अगर आपको battery को save करना है आप चाहते हो की battery ज्यादा यूज़ना हो तो आपको इसे close करना है automatic heart rate यूज़ नहीं करना है मैं इसे off करूँगा close करूँगा done करूँगा फिर आप जब चाहते हो अपनी smart watch में heart rate को manually measure कर सकते हो बड़ी आसनी से आगे है stress measurement तो अगर आप चाहते हो आप क्यूज़ मेज़र हो तो आपको इसे on करना है अगर आप चाहते हो automatic measure ना हो तो आपको इसे off रखना है automatic कोई भी measurement आप रखोगे तो बैटरी उससे ज्यादा यूज़ होती है इसलिए अगर आपको बैटरी को से उकरना है जो भी automatic setting से आपको इसे off ही रखना है आगे है control phone music मतलब कि आपको अगर अपने phone में जो music है उसे control करना है अपने phone के जरिए तो vibration off हो जाएगा और जो race to wake का feature है मतलब की quick view वो भी off हो जाएगा तो आप night time में इसका use कर सकते हो सोने के दुरान आगे है auto lock मतलब की screen time out तो यहाँ पे set किया गया है 5 seconds मतलब की अगर mini display को on किया तो अब ये 5 seconds के लिए on रहेगा उसके बाद off हो जाएगा तो आप इसे 5 seconds से ल रखोगे उतना भेतर आपको battery backup मिलेगा ये आपको याद रखना है और ये reset करने का option तो आप जो अपना data है app में और watch में यहाँ से delete कर सकते हो अगर आप reset करोगे तो आगे है quick view मतलब की race to wake का feature तो मानलो आपने इससे own किया है मतलब की अगर आपकी watch में display off है अगर आप इस से उपर उठाओगे इस तरीके से तो इसका display own हो जाएगा इससे कहते है quick view या race to wake का feature आप इसे time के हिसाप से भी use कर सकते हो तो आपको all day पिटाप करना है जो time आप set करोगे start time in time उस time के दुरान ये feature काम करेगा अगर आप चाहते हुए जो feature है all day काम करेगे तो आपको time set कर करना है पानी पिना मैं चाहता हूँ सुबह में 9 बजे से start हो तो आपको time set करना है start time कितनी बार आपको पानी पिना है मैं चाहता हूँ 6 बार इसके लाव हर कितने time के बाद आपको पानी पिना है मैं चाहता हूँ हर 2 गंटे के बाद तो यहापे आपको set करना है 120 मिनट बद कि मेरा जो hard rate है upper limit के उपर जा चुका है अगर आपको check करना है अपनी smart watch में कि आपके location पे weather कैसा है तो आपको अपने city को यहाँ पे add करना है आप अपना city का नाम या जो pin code है उससे search कर सकते हो जैसे कि मुझे search करना है मुंबई तो आपको मुंबई पे tap करना है मुंबई का weather show करेगा मेरी watch में और end में है female logo के लिए physiological cycle reminder मतलब की period tracker तो आपको इसे on करना है cycle day आपको set करना है 28 days का menstrual days मतलब की period कितने दिन के लिए होता है 5 days का set कीजिए last time आपको कवाब आता period जो date है आपको set करनी है इसके बाद remainder mode आपको चाहिए menstrual remainder period के लिए on कीजिए बैक जाहिए और यह जो remainder है next time आएगा तो कितने बज़े चाहिए तो जो time है आप सुबह के time set कर सकते हो यहाँ पे इसके बाद है calendar check करने का option तो आप अपना जो calendar है cycle calendar यहाँ पे चेक कर सकते हो और यहाँ पे जो month है उसे भी change कर सकते हो इस तरीके से और यहाँ पे last में है upgrade करने का option तो अगर update available होगा तो यहाँ पे show करेगा और आप यहाँ से उसे download कर सकते हो बात करते हैं homepage की जहाँ पे आपको show करेगा आपका vital और activity data यह है आपका आज का data आज आप कितने step चले हो distance, kilo calorie energy और आप जो भी vital को measure करोगे अपने smartwatch में जैसे की heart rate, blood pressure, SPO2 और stress यहाँ पे show करेंगे आप उस प्रिट्याब करके उन्हें detail में check कर सकते हो day by day इसके लावा आपका sleep data यहाँ पे शुकरेगा, तो आप कितने time सोए इसके लावा आपके अलग-अलग sleep stages कितने बज़े आप सोए, कितने बज़े जागे और आपका sleep score यहाँ पे शुकरेगा और यह है outdoor running आपकी smartwatch में GPS नहीं है लेकिन आप अपने phone के GPS को यूज़ करके outdoor running या कोई भी outdoor workout कर सकते हो live route के साथ आलाकि आपको अपने phone को साथ में लेकर workout करना पड़ेगा, तो इसे कहते है GPS assisted workout mode तो आपको इस पे ट्याप करना है, turn on कीजिए allow all the time कीजिए back जाईए, start पे ट्याप कीजिए तो यह जो workout है, आपके smartwatch में भी start हो जाएगा, आप देख सकते हो तो यहाँ पे शो करेगा timer, distance, kilocalorie energy आपकी pace, pace मतलब अगर आप 1 km distance कवर करोगे तो आपको कितना minute लगेगा, यह है minute और second, आपके steps और आपका hard rate, अगर आपको देखना हो आपका live route, तो आपको map पे ट्याप करना है तो आपको उनसे route पे running कर रहे हो यहाँ पे आपको आपका live route शो करेगा अगर आपको back जाना है, तो normal पे tap किजिए आप इसे अपने smartwatch से भी end कर सकते हो आपको इस तरीके से end पे tap करना है, तो यहाँ पे आपका show करेगा live route और यहाँ पे data और आप अपने smartwatch में जो भी workout करोगे, उसका data अगर आपको check करना हुआ, तो यहाँ पे tap करना है आपको look more training data पे tap कीजिए, जो भी आप workout करोगे, उसका data यहाँ पे show करेगा आप उसे detail में check कर सकते हो यहाँ पे अब बात करते है, profile settings के तो आपको profile के tap पे tap करना है profile पे tap करके, आप यहाँ पे अपना gender, birthday, height, weight और step length, मतलब की कदमों के लंबाई, change कर सकते हो जब चाय दब, इसके आगे है goal मतलब की daily goal आपको रोजाना कितने step चलने है, तो आप daily step goal है, यहाँ से change कर सकते हो, पिर आगे है background operation, protection guide तो इसके लिए आपको करनी है, दो चीजे ताकि आपकी जो smart watch है, आपके phone के साथ, बार-बार discorrect ना हो, और यह जो app है, background में ठीक से work करें, तो इसके लिए आपको जाना है, recent app में, app icon पे tap कीजिए, और कीजिए, lock this इस app, यह आपके phone में होगा, lock icon यह लिखा होगा, keep open, आपको इस पर tap करना है lock का icon शो करेगा, इसके लिए आपको जाना है, app info में, battery में और यहाँ पे selection करना है, पहले पे unrestricted पे, आगे है google fit, तो अगर आप google fit का इस करते हो, तो आपको इस पर tap करना है, और करना है connect, इससे क्या होगा, इस दाफिट आप में आपका जो भी data है, जैसे की heart rate, SPO2, steps, distance, kilocalorie energy, वो data आप अपने google fit app में भी देख पाऊगे तो दोनों app में आपका health data sync करेगा, तो अगर आप चाहते हो ऐसा हो तो आपको connect पर tap करना है अब हम देखते हैं, आपको अपने watch के warranty को कैसे activate करना है, तो उसके लिए आपको अपने phone में chrome browser को open करना है address bar में lens का icon होगा, आपको उस lens के icon पर tap करना है, जो warranty card है उसमें QR code दिया गया है आपको उसे scan करना है, तो camera पर tap कीजिए, और इसे scan कीजिए इस QR code को फिर आपको search पर tap करना है open होगा, warranty form अगर आपके browser में ऐसा शो कर रहा है, तो आपको advance पर tap करना है और करना है, proceed तो यहाँ पर enter करना है आपको अपना name, email id mobile number, आपने इसे कहां से purchase किया है, तो मैंने किया है amazon से, इसके लवा इसका name, तो आपको यहाँ पर करना है firewall gladiator 072 नीशे होगा, तो इस पर tap कीजिए, gladiator पर और आपको end में है यहाँ पर choose करना है no, कीजिए next और end में कीजिए submit पर tap, इसके बाद आपके watch की warranty activate हो जाएगी, और अगर आप इन voucher को redeem करना चाहते हो तो आपको इस तरीके से सभी को scan करके, one by one ऐसे phone को open करना है, जैसे कि यह है bookmashow का voucher, तो आपको enter करना है, अपना name, email id mobile number, इस smartwatch का name, आपने इसे कहाँ से purchase किया है, और आपको क्या करना है आपको इस smartwatch का review post करना है, amazon पे उसकी screenshot capture करके इसमें attach करनी है, और end में करना है submit पे tap, इसके बाद whatsapp पे आएगा आपको message fireball की तरफ से, और आपको मिलेंगे coupons इनके लिए, उसके बाद आप इन्हें redeem कर पाऊगे, तो हमने अपने smartwatch को इस app के दर ये setup कर लिया है, अब हम देखेंगे आपको watch को कैसे use करना है इस smartwatch में आपको मिलती है दो buttons उपर में है, crown button जो है twin one, जिसे आप press भी कर सकते हो और इसे घुमा भी सकते हो, तो बात करते इसके press के function की, तो माल लेते, आप homepage पर हो, ऐसे में अगर इस पर press करोगे, तो आप display को on-off कर सकते हो, इस तरीके से और अगर आप किसे भी menu में enter करते हो, वहाँ से अगर आपको directly जाना हुआ, homepage पर तो आपको इस पर press करना है, direct homepage पर जाने के लिए, और अगर आप इस button पर long press करोगे, तो आप अपनी watch को कर पाओगे, switch open या फिर switch open आपको टिक पिटे आप करना है, switch open करने के लिए, अब बात करते हैं इसके crown function के, मतलब कि आप इसे घुमा कर, अलग-अलग activity कर सकते हो, जैसे की, watch face को अगर आपको change करना है, तो बस आपको ऐसे, इसे करना है rotate तो जो watch face है, आप change कर पाओगे इसे घुमा कर, इस तरह किसे इसके लावा, अगर आप किसी भी menu में, enter करते हो, और अगर आपको वहां से, उपर नीचे जाना हुआ scroll up या scroll down, तो आपको ऐसे, घुमाना इसे, उपर नीचे जाने के लिए अब बात करते है, side key की, जिसका aq, aq function यह special दिया गया है, workout mode को access करने के लिए, तो आप इस पर press करके, जो अपने workout mode है यहां से access कर पाओगे, यहां पर आपको मिलते है, 123 workout mode, तो आप किसी भी menu में हो अगर आपने उस button पर press किया, तो आप directly access कर पाओगे, workout mode को इस तरीके से, home page पे अगर आप swipe up करोगे, तो आप अपने जो message है, यहां से read कर सकते हो और home page पे अगर आप swipe down करोगे, तो आपको मिलेगा, control center, उपर में battery level, और edit show होती है सबसे पहले है, calling के feature को on up करने का toggle, तो अगर आप इस button आप watch में, call को receive नहीं करना है तो आपको इसे off करना है, यह call का feature off हो जाएगा, आप जो भी media play करोगे, आपके phone में, फिर चाहे कोई भी music हो, video हो, या YouTube हो तो उसका sound हमेशे अपले होगा, आपकी watch में, अगर आप चाहते हो, इसा ना हो, तो आपको इसे off करना है, तो आप जो भी media play करोगे, उसका sound ले होगा आपके phone में, और यह है phone reset, तो अगर आपको calling के feature को reset करना है, जो भी आपने contact add किये है, जो भी आपकी call history है उसे अगर आपको delete करना हुआ तो आप कर सकते हो, phone reset आगे है brightness को adjust करने का toggle, तो आप यहापे brightness को slide करके, adjust कर सकते हो इस तरह के से, आगे है menu style, तो यहापे आपको भी लेंगे 8 अलग-अलग menu style यह है list, लिस्ट में आपको इस तरह के से menu show करेंगे, vertical main menu यह है grid view इस तरह के से show करेंगे parallel surface crescent full moon helm honeycomb तो आपको जो menu style रखना है आप उसे set कर सकते हो main menu के लिए आगे है e-card, तो जो भी हमने QR code add किये है, यहापे शुकरेंगे आप arrow पे tap करके, इनके बीच में switch कर सकते हो इस तरह के से, instagram, phone pay, whatsapp, इसे scan कर सकते हो बड़ी आशनी से, आगे है torch तो आप यहाँ पे, one tap में इससे on up कर सकते हो, इस तरह के से और यह है, settings इसमें सब से पहले है display, और इसमें पहले है brightness तो आप यहाँ से भी adjust कर सकते हो brightness को, आगे है, sleep मतलब की screen timeout, हमने set कहाता है, आप में 15 second, same way settings आपको यहाँ पे मिल जाती है, 5 second से लेकर 30 second के बीच में आप रख सकते हो मैंने रखा हुआ है 15 second, आगे है watch face तो आप यहाँ से भी change कर सकते हो watch face को इस तरह के से, आगे है menu view जो हम देख चुके है, और यह है wrist rice मतलब की, wrist week का feature, आप यहाँ पे one tap में इसे on up कर सकते हो जब चाहे तब, आगे है vibrate and ring, तो आपको इस पर dab करना है सबसे पहले है mode, मतलब की अगर आपको कोई भी call आता है, तो जो alert है, केसा चाहिए, आपकी watch में सबसे पहले है, vibrate तो अगर आप इस पर set करोगे, तो अगर कोई call आएगा, तो आपकी watch में होगा केवल vibration, और अगर आप चाहते हो कोई भी call आए तो मेरी watch में ringtone भी बज़े और vibration भी हो, तो आपको set करना है विसरे पे, vibrate and ring पे अगर आप चाहते हो, call आने पे मेरी watch म्यूट रहे, मतलब की ringtone भी ना वज़े, और vibration भी ना हो तो आपको set करना है, mute पे आगे है intensity, मतलब की vibration आपको कितना चाहिए, तो यहाँ पे है दो option, strong और soft मतलब की अगर आपको अपनी कलाई पे हलका सा चाहिए vibration तो आपको soft place it करना है, अगर आप चाहते हो vibration काफी ज़्यादा, feel हो मुझे मेरी कलाई पे, तो आपको strong पे tap करना है, dnd mode को आप यहाँ से भी on up कर सकते हो, one tap मे low power mode दिया गया, मतलब की battery saving mode, जो हमने देखाता है अप में अगर आप इस 7 करोगे, तो होंगी charge ज़े, और यह है phone मतलब की calling का feature, जो हम पहले ही देख चुके है, system में आपको मिलेंगे, तिन option, इस smartwatch को restart करने का, switch off करने का और इसे reset करने का, about में अगर आप जाओगे, version में और आप अगर D7 पे ट्याप करोगे लगातार इस तरह किसे, तो यहाँ पे आपको लेंगे, अपने speaker और mic को test करने का option, तो आपको speaker mode पे ट्याप करना है मतलब की आपके speaker ठीक से काम कर रहे है, अगर sound आ रहा है तो, और माइक के लिए, तो माइक पे ट्याप करके आपको कुछ बोलना है, अगर आपको आपकी watch में आपकी आवाज सुनाए देर, यह मतलब की mic ठीक से work कर रहे है तो मैं अब यहाँ पे कुछ बोल रहा हूँ और जो भी मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे उसका sound आ रहा है मतलब की जो mic है, ठीक से work कर रहे है तो ओफ कीजिए इसे इस तरीके से आप चेक कर सकते हो, अगर आपको लगता है कि आपकी watch में mic या speaker ठीक से work नहीं कर रहे है अब बात करते है shortcuts की, तो उसे access करने के लिए आपको home page पे करना है, swipe lift सबसे पहले है, sleep data तो आपका sleep time, इसके लवा आपके अलग-अलग sleep stages यहाँ पे show करेंगे graph voice आगे है plus का sign, तो आप अपने हिसाब से shortcuts को add कर सकते हो, आपको plus के sign पे tap करना है यहाँ पे आपको भी लेंगे कई सारे shortcuts आप सभी को add कर सकते है one by one, tap करके इसरी किसे plus पे tap करके, tap कीजिए add करने के लिए, तो मैंने सभी shortcuts को add कर लिया है, इसके आगे है activity, मतलब कि आपका आज का रिटा, तो आज आप कितने step चले हो kilo calorie energy, और आपका workout time, इसके लवा आगे है आपका heart rate, तो आपको tap करना है इसे measure करने के लिए, यहाँ पे शोगरेगा आपका result, और यहाँ पे आज का maximum minimum शोगरेगा, आगे है blood pressure, तो आपको tap करना है measure करने के लिए, आपका Sbp, Dbp, शोगा, normally यह Sbp, जो होता है, 90 to 140 के बीश में होना चाहिए, और Dbp, 60 to 90 के बीश में होना चाहिए आगे है SbO2, तो आपको tap करना है measure करने के लिए, normally यह 95 यह उसके उपर होना चाहिए तो यहाँ पे शोगरेगा आज का maximum minimum आगे है stress measurement आप अपना जो तनाव है यह stress है, उससे measure कर सकते हो यहाँ से आपको tap करना है यहाँ पे शोगरेगा आपका stress level normally 60 के नीचे होना चाहिए अगर 60 के उपर है, मतलब कि आपको stress है और यहाँ पे शोगरेगा आपका आज का maximum minimum stress level आगे है weather info तो अभी फिलाल कितना weather है इसके लबा आज का sunrise, sunset time और आने वाले अगले 6 दिन का weather आप यहाँ पे चेक कर सकते हो minimum और maximum temperature के साथ इसके आगे है phone call, मतलब की calling का feature तो यहाँ पे आपको विलेंगे किनों options पहला है, context मतलब कि जो भी context आपने add किये है यहाँ पे show करेंगे आपके add context अगर आपको इन में से किसी को भी call करना हुआ तो आपको उस पे tap करना है call करने के लिए आगे हैं dalpad तो आप किसी भी number को यहाँ पे dial करके call कर सकते हो बड़ी आसनी से dalpad पे आप जो symbol है उन्हें भी उस कर सकते हो जैसे की star, hash और plus आपको उस number पे long tap करना है उस symbol को add करने के लिए इस तरीके से आगे हैं आपके recent call मतलब की आपकी call history तो यहाँ पे show करेंगे आपके recent 4 calls तो आप अगर यहने call करना चाहते हो फिर से तो आपको tap करना है फिर से उसे call करने के लिए और यहाँ पे जो call history है आप उसे clear फिर कर सकते हो यहाँ पे है clear all का option आगे है workout mode तो यहाँ पे आपको बलेंगे total 123 workout mode हाला कि यहाँ पे एक star show करते है 20 workout mode तो अगर आपको इसमें किसी को add करना हुआ तो नीचे plus के sign पे tap करना है जिस category में से आपको sports को add करना है उसे आपको open करना है जैसे कि मुझे add करना है cricket, table tennis और hockey तो मैं add कर दूँगा ऐसे 3 sports को तो अगर आप जाओगे home page पे तो आप देखोगे यहाँ पे उपर में show करेंगे आपके नए workout, table tennis, hockey और cricket मैंने 3 add की है मतलब की नीचे से 3 remove हो जाएंगे तो आप जितने add करोगे उतने ही नीचे से remove होते जाएंगे आप यहाँ पे एक साथ 20 workout mode को place कर सकते हो, अगर आपको इनवे से किसी को भी start करना हुआ, तो आपको उस पे ट्याप करना है, start करने के लिए तो यहाँ पे show करेगा आपका timer, steps, kilo calorie energy आपका heart rate, distance और आपकी pace, अगर आपके इसे pause करना है, तो उपर वाले बडन पे press किजिए, यह ओ चुका है, pause press किजिए, resume करने के लिए और से end करने के लिए, इस square के बडन पे tap किजिए, इसे end करने के लिए अगर आप चाहते हो, आपका workout से हो रहे है आपके watch में और आप में तो आपको minimum एक मिनिट के लिए workout करना है इसके आगे है message, आप read कर सकते यहाँ से, और यह है shutter तो आपको tap करना है, आपके phone में open होगा camera, अलग कि अभी open नहीं होगा क्यूंकि open होने के लिए आपके phone में जो dafit app है उसका open होना जरूरी है तो dafit app को open रखिए, इसके बाद आपको इस पर tap करना है, अब आपके phone में open होगा camera, फिर आप tap करके या shake करके photo capture कर सकते हो इसके आगे है music player तो आपको tap करना है music को play करने के लिए play पर tap किजिए music player हो चुका है लेकिन अगर नहीं हुआ तो आपको अपने phone के music player को open करना है play करना है post करना है, इसके बाद आपको फिर से play करना है अब play होगा volume को adjust करने का option नहीं दिया गया है आप यहाँ पर play post कर सकते हो previous next जो music है play हो रहा है watch में, अगर आप चाहते हो music play हो आपके phone में, तो आपको जाना है control center में phone को open करना है और जो audio लिखा हुआ है उससे off कीजिए अब जो music होगा, play होगा आपके phone में, watch में play नहीं होगा phone में music play हो रहा है तो जब आपको लगता है कि जो music है, sound है play होना चाहिए phone में तो आपको audio को off रखना है अगर आप चाहते हो, जो भी sound है, play होना चाहिए मेरी watch में तो आपको इससे on रखना है इसके आगे है, relaxation मतलब की breathing workout तो यहाँ पर है दो condition अगर आप stress को कम करना चाहते हो या आप सोना चाहते हो, तो मैं चाहता हूँ stress को कम करना, तो उस पर dab कीजिए timer set कीजिए, इसके बाद जेसे circle चोटा होता है, बड़ा होता है, उसरी किसे पर tap करना है, time set करना है hour और minute, इसके अलावा यहाँ पर am pm करने का option है, swipe करके आप इससे change कर सकते हो, tick पर tap कीजिए कौनकों से दिन को आपको play करना इस alarm को, तो आप जो day है, उन्हें भी choose कर सकते हो, फिर आपको करना tick पर tap save करने के लिए back जाईए, इस तरह के से आप eight alarms को add कर सकते हो, आप यहाँ से on-up कर सकते हो, alarm को बड़ी आसनी से और tap करके उसे change भी कर सकते हो, या उसे delete भी कर सकते हो, तो जब भी alarm का time आएगा तब आपको मिलेगा alarm का reminder, इस तरह के से आपकी watch में, vibration के साथ, जिसमें आपको लेंगे दो option, इसे end करने का और इसे snooche करने का snooche करोगे, तो यह जो alarm है, फिर से 10 minute के बाद play होगा, इसके बाद है timer, आप यहाँ पे start कर सकते timer को, इसके आगे है stop watch, यहाँ पे आप start कर सकते हो, लाप का भी feature दिया गया है, इसके आगे है, games, सबसे पहले floppy, tap कीजे, change करने के लिए, hamster, battleship, 2048, play करने के लिए, play पे tap कीजे, इस तरह किसे आप game को play कर सकते हो, अपने smart watch में, इसके आगे है, calc का feature तो यहाँ पे है, addition, subtraction, multiplication, division और percent का भी feature दिया गया, तो आप percentage भी find कर सकते हो, अपनी इस watch में, इस तरह के से, अब बात करते है, main menu की, तो अगर आप home page पे swipe right करोगे, तो आपको में लेगा, main menu, यहाँ पे आपको लेंगे, 6 shortcuts, पहला है, voice assistant, तो आप इस पे tap करोगे, तो आप अपने phone में, जो Google assistant है, या Siri है, उसका यूज़ करपाऊगे, how is the weather? इसमें अच्छी बात है कि अगर आपका phone लोग भी होता है, फिर भी यह feature काम करता है, tell me live cricket score, और यहाँ पे दिये गए है पाच और अलग से apps, अगर आपको सभी apps को, या menu को access करना हुआ, तो आपको all apps पे tap करना है, यह रहे आपके सारे main menu, यहाँ से हमने most of features को देख लिया है, जो नहीं देखा है, वो है exercise record, मतलब कि जो भी आप workout करोगे, तो आपका workout data यहाँ पे show करेगा, आगे है cycle tracking, तो अगर आप एक female हो, और अगर आप आपने period tracker कोन किया है, तो आप अपना जो period है, यहाँ से track कर सकते हो, इस तरह के से, और यह है find phone का शांदार feature, तो आप इसके जरी अपने phone को ढूण सकते हो, माल लो आपने अपने phone को कई पर रख दिया है, आपको मिल नहीं रहा है, तो आप अगर speed up करोगे, तो आपके phone mirroring बज़ेगी, आपका phone अगर silent word पे होता है, फिर भी आपके phone mirroring बज़ेगी, आपको set up करना है, stop करने के लिए back जाईए, हाला कि यह feature दो भी काम करेगा, जब आपकी watch आपके phone के साथ connected होगी, दोस्तों तो यह था fireboard gladiator का full set up guide, अगर आपको कोई भी सवाल हो, तो आप हमें पूच सकते हो, आप मुझे instagram पे या फिर twitter पे भी analysis कर सकते हो, इस वीडियो को देखने के लिए धन्ने बाद दोस्तों